Bollywood का वो एक्टर अपने पिता से ताउम्र नाराज़ रहा। उनसे इतना नाराज़ था कि उनके अंतिम संस्कार तक में नहीं गया। वो एक्टर कोई और नहीं बल्कि raj kapoor के बेटे rajiv kapoor थे। raj kapoor के तीनों बेटे में देखा जाए तो rishi kapoor का करियर ज़्यादा चमका और उसके बाद Randhir Kapoor का ठीक-ठाक करियर रहा, लेकिन rajiv kapoor जो है उन्होंने सिर्फ 14 फिल्में की और एक दो जो फिल्में हिट रही उसका क्रेडिट भी उनको नहीं मिला। rajiv kapoor जब बड़े हुए तो उन्हें लगा कि जैसे उनके पिता ने rishi kapoor को फिल्म बॉबी से लॉन्च किया था, कुछ वैसी ही उनकी भी लॉन्चिंग होगी। rajiv kapoor की जो पहली फिल्म थी वो उनके पिता ने उनके लिए नहीं बनाई थी, बल्कि उन्होंने खुद अपने बूते वो फिल्म पाई थी और उस फिल्म का नाम था एक जान है हम। वो फिल्म हिट हुई थी और इसी फिल्म के सेट पर दिव्या राणा के साथ rajiv kapoor का अफेयर भी हो गया था। इसके बाद rajiv kapoor को लगा कि अब उनके पिता उनको लॉन्च करें। उनके पिता ने उनकी बात को माना भी और उन्होंने राम तेरी गंगा मैली फिल्म बनाई। इस फिल्म में rajiv kapoor हीरो थे और मंदाकिनी हीरोइन थी, लेकिन जब ये फिल्म बनी तो इस फिल्म से कहीं rajiv kapoor गायब हो गई। ये पूरी फिल्म मंदाकिनी की होकर रह गई। एक तो इस फिल्म में जो भी गाने थे, जो भी पूरी फिल्म मंदाकिनी को केंद्र में रखकर बनाई गई। दूसरी तरफ मंदाकिनी का एक झड़ने वाला सीन था जिसकी जो बहुत पॉपुलर हुआ और पूरी फिल्म में मंदाकिनी की चर्चा रही। rajiv kapoor को ऐसा लगा कि उनके पिता ने उनके साथ धोखा किया है। फिल्म उन्होंने अपने बेटे के लिए बनाई थी, लेकिन वो फिल्म हो गई मंदाकिनी की। उनको लगा कि उनके पिता ने जानबूझकर ऐसा झड़ने वाला सीन डाला जिससे पूरी फिल्म का क्रेडिट मंदाकिनी को मिल गया, जबकि वो भी कोई बहुत अच्छी एक्ट्रेस नहीं थी। हाँ, वो खूबसूरत थी और फिल्म में उनके गाने थे, सब कुछ था, लेकिन कहीं ना कहीं rajiv kapoor ने खुद को ठगा हुआ पाया। उनको ऐसा लगा कि उनके पिता ने ही उनको धोखा दिया। इसके बाद rajiv kapoor ने अपने पिता से ये कहना शुरू किया कि आपने मेरे साथ धोखा किया, आपने rishi kapoor के साथ इतनी फिल्में की, इतनी हिट फिल्में दी, आपने शशि कपूर के लिए फिल्में बनाई, लेकिन मेरे लिए जो फिल्म बनाई वो भी मेरी नहीं रही। आप अब दोबारा मेरे लिए कोई फिल्म बनाइए और उस फिल्म से आप मुझे बड़े स्तर पे लॉन्च करिए। लेकिन rajiv kapoor की ये डिमांड, अ, उनके पिता raj kapoor पूरी नहीं कर सके और इसके बाद से बाप बेटे में तनातनी बढ़ गई। बात इतनी बढ़ गई कि rajiv kapoor अपना घर छोड़कर चले गए और उन्होंने अपने पिता से बात करना बंद कर दिया। सालों उन्होंने अपने पिता से बात नहीं की। 1988 में 2 जून का, का दिन था वो जब, अ, raj kapoor का निधन हुआ, तो rajiv kapoor अपने पिता के अंतिम संस्कार तक में नहीं पहुंचे। ये पूरे Bollywood ने देखा, देखा कि किस तरह एक बेटा अपने पिता से फिल्मी, फिल्म को लेकर इतना नाराज हुआ कि वो उनके अंतिम संस्कार में भी नहीं पहुंचा। rajiv kapoor कोई बहुत टैलेंटेड एक्टर नहीं थे, उन्होंने सिर्फ 14 फिल्में की और ज़्यादातर फिल्में उनकी फ्लॉप रहीं। देखा जाए तो राम तेरी गंगा मैली और एक जान है हम के अलावा उनकी कोई भी फिल्म नहीं चली थी।
हालांकि rajiv kapoor को देखा जाए तो जिस तरह से उनका फिल्मी करियर ख-, खराब रहा, उसी तरह से उनकी निजी ज़िंदगी में भी बहुत परेशानियां रहीं। पहली बार rajiv kapoor को प्यार हुआ था उनको अपनी ही फिल्म की एक्ट्रेस दिव्या राणा से, लेकिन दिव्या राणा के साथ उनका संबंध लंबा नहीं चला। एक साल बाद ही दोनों का ब्रेकअप हो गया और उसके बाद दिव्या राणा ने फजल नाम के शख्स से शादी कर ली। इसके बाद उनकी लाइफ में दोबारा एक लड़की आई और उनका नाम था आरती। आरती, अ, के साथ उनकी शादी भी हुई, लेकिन ये शादी जो है दो साल भी नहीं चली। साल दो हज़ार तीन में दोनों का तलाक हो गया और इसके बाद से rajiv kapoor सिंगल रहे। साल दो हज़ार इक्कीस में rajiv kapoor को अचानक हार्ट अटैक आया और रात में सोते-सोते ही वो चल बसे। नौ फरवरी का वो दिन था और देखा जाए तो rajiv kapoor जो है, जब उनका निधन हुआ तो उनकी जो तमाम प्रॉपर्टी वगैरह है वो उनके जो बचे हुए भाई बहन हैं जैसे रीमा जैन और Randhir Kapoor में आपस में बांट दी गई। और जिस तरह से उनका फिल्मी करियर नहीं चला, इसी तरह से उनकी निजी लाइफ में भी प्रॉब्लम रही। और वहीं उनके बारे में ये बात सबसे ज़्यादा चर्चा में की जाती है कि अपने पिता से वो इतने नाराज़ रहे कि उनके अंतिम संस्कार तक में नहीं पहुंचे।